कई सारे लोगों को लगता है कि stock market में हमें जो भी प्रॉफिट होता है उस पर जो टैक्स है वो ऑटोमेटिक कट जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, उस पर आपको टैक्स फाइल करना पड़ता है। लेकिन इसमें कॉम्प्लेक्सिटीज़ ये है कि इसमें अलग-अलग टाइप के टैक्सेस हैं। अगर आप किसी शेयर को एक साल से ज़्यादा टाइम के लिए होल्ड करते हो तो उसके लिए अलग taxation है, एक साल से कम टाइम पीरियड के लिए होल्ड करते हो तो उसके लिए अलग taxation है, इंट्राडे करते हो तो उसके लिए अलग taxation है, और फ्यूचर एंड ऑप्शंस आप करते हो तो उसके लिए अलग taxation है। हालांकि ये सारी चीज़ें कॉम्प्लेक्स है, लेकिन आज हम बहुत ही सरलता से, बहुत ही आसान भाषा में इन सारी चीज़ों को समझने वाले हैं, जिसे कोई भी पर्सन जो कि नॉन फाइनेंस बैकग्राउंड का ही क्यों ना हो, उसे भी ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। नमस्कार, मैं Prasad आपका आज के इस video में स्वागत करता हूँ और इस बिगिनर टू एक्सपर्ट सीरीज़ के सेवेंथ पार्ट में आप सभी का स्वागत है। और आज हम taxation के बारे में, चाहे वो mutual fund का taxation हो, stock market का हो या फिर बॉन्ड मार्केट का हो, इन सब के taxation के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। शुरुआत में हम एलटीसीजी और एसटीसीजी की बात करेंगे और उसके बाद हम स्पेकुलेटिव और नॉन स्पेकुलेटिव इनकम की बात करेंगे। तो जहाँ तक एलटीसीजी की बात है तो एलटीसीजी आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स पर लगता है। Now what is long term? Long term का मतलब है कि एक साल से ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए जो इन्वेस्टमेंट आप करते हो उसे कहते हैं long term investment income tax की भाषा में। तो एक साल से ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए आपने जो भी इन्वेस्टमेंट की है उस पर आपको जो भी प्रॉफिट मिलता है उस पर आपको टैक्स पे करना होता है, जिसे हम कहते हैं long term capital gain tax, that is LTCG. लेकिन यहाँ पर कई सारे लोग कैलकुलेशन करते वक्त गलती करते हैं, कई बार वो ज़्यादा टैक्स पे करके बैठते हैं या कई बार वो टैक्स सही से फाइल ही नहीं करते, तो उसके बारे में कैलकुलेशंस भी हम सही से समझ लेंगे। तो पहले बात करते हैं एलटीसीजी के बारे में। मान लेते कि आपको जो लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट होता है वो है 1.5 लाख रुपीज़, 1.5 लाख का यानी आपको प्रॉफिट हो जाता है। लेकिन एलटीसीजी में कंडीशन ये है कि पहले 1 लाख रुपए पर आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, यानी 1.5 लाख में से जो पहले 1 लाख रुपए हैं उस पर आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा और फिर बचे जो 50,000 रुपए हैं उस पर आपको 10% का टैक्स लगेगा। तो 50,000 के 10% होते हैं 5,000 रुपीज़, तो 1.5 लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट पर आपको टैक्स जो पे करना पड़ेगा एलटीसीजी वो है 10%। लेकिन यहाँ पर लोग कई बार कैलकुलेशन करते हैं कि बहुत बड़ी गलती करते हैं, वो नेट प्रॉफिट सही से निकाल ही नहीं पाते। अब नेट प्रॉफिट कैसे निकालना है, पहले मैं बात करूंगा कि Beginners टैक्स का कैलकुलेशन किस तरह से करते हैं और उसके बाद हम बात करेंगे कि एक्चुअल में टैक्स का कैलकुलेशन किस तरह से होना चाहिए। तो यहाँ पर हम एक एग्जांपल लेते हैं। केस 1 में हम नील के बारे में बात करेंगे और केस 2 में हम नितिन के बारे में बात करेंगे। सो नील के केस में मान लेते हैं कि नील को प्रॉफिट होता है 1,50,000 रुपीज़ का और लॉन्ग टर्म में नील के जो लॉसेस है, नील को लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट तो हुआ है 1.5 लाख रुपए का, लेकिन उसे लॉसेस भी होते हैं लॉन्ग टर्म में और उसके लॉसेस रहते हैं मान लेते हैं कि 40,000 रुपीज़। तो इस केस में नील सिंपली अपना जो भी प्रॉफिट है उस पर अपना टैक्स पे कर देता है। तो पहले 1.5 लाख रुपए में से 1 लाख रुपए पर तो कोई टैक्स नहीं लगेगा, ऊपर की जो 50,000 रुपये है उस पर 10% का टैक्स लगेगा। तो टोटल कुल मिलाकर यहाँ पर जो टोटल एलटीसीजी आया है नील का वो है 5,000 रुपीज़।
अगर हम बात करते हैं नितिन की, तो नितिन थोड़ा स्मार्ट है। नितिन को प्रॉफिट हुआ डेढ़ लाख रुपए का और नितिन को भी लॉसेस हुए लॉन्ग टर्म में चालीस हज़ार रुपए के। देखो कंटिन्यूस प्रॉफिट बनाना थोड़ा मुश्किल ही रहता है, तो लॉसेस कभी ना कभी आपको हो ही जाते हैं। तो आपको एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखनी है कि जब आप नेट प्रॉफिट निकालोगे तो उसके लिए आपको आपको जो भी साल में लॉन्ग टर्म में, यहाँ पर हम लॉन्ग टर्म केस की बात कर रहे हैं, तो एक साल से ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए जितने भी आपको प्रॉफिट हुए उनमें से एक साल से ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए जो भी आपको लॉसेस हुए वो सब्ट्रैक्ट करने हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ पर फिगर आएगी one lakh ten thousand rupees. तो इसमें से तो इस अमाउंट पर आपको एल टी सी जी पे करना पड़ेगा। तो पहले एक लाख रुपए पर तो कोई टैक्स नहीं है, तो बची अमाउंट जो है वो है दस हज़ार रुपये। तो दस हज़ार रुपये पर आपको टेन परसेंट टैक्स पे करना पड़ेगा। तो दस हज़ार का टेन परसेंट कितना होता है, वन थाउजेंड रुपीज़। तो यहाँ पर वन थाउजेंड रुपीज़ का आपको टैक्स लगेगा। सो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो दोनों अमाउंट्स है, यहाँ पर पाँच हज़ार का टैक्स लगा, यहाँ पर एक हज़ार का टैक्स लगा। तो कैलकुलेशन की थोड़ी मिस्टेक से इसलिए यहाँ पर ज़्यादा टैक्स पे किया गया। तो आप देख सकते हो कि ये जो अमाउंट है इससे काफ़ी गुना ज़्यादा है, just because one mistake in the calculation. तो आप जब भी कैलकुलेट करो तो नेट प्रॉफिट इसी तरह आप कैलकुलेट करो, लॉसेस को आप माइनस करो। तो ये भी चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखो। अब कई बार क्या होता है कि कई बार आपके लॉसेस किसी साल में बहुत ज़्यादा होते हैं, प्रॉफिट कम होता है। मान लेते हैं कि किसी साल आपको लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट हो गया पचास हज़ार रुपये का और लॉसेस रहे एक लाख रुपए के, तो ऐसे में क्या करें, कितना टैक्स पे करें, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है, तो इसे भी समझते हैं। तो नील और नितिन के इस एग्जाम्पल के बाद हम बात करेंगे मुकेश के एग्जाम्पल के बारे में। इस केस में मुकेश को प्रॉफिट होता है पचास हज़ार रुपये का लॉन्ग टर्म में और जो लॉस होता है वो होता है वन लाख रुपीज़ का। तो यहाँ पर जो लॉस है वो ज़्यादा है, प्रॉफिट कम है, तो नेट नेट यहाँ पर तो लॉस ही हुआ है। कितने का लॉस हुआ है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का। तो ऐसे में सवाल आता है कि फिर यहाँ पर टैक्स कैसे पे करेंगे। तो लॉस है तो टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपका ये जो लॉस है इसे आप एल टी सी जी में अगले आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। मतलब लेट से कि आपको अगले साल में होता है दो लाख रुपए का प्रॉफिट, वही अगले साल में आपका जो लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस है वो मान लेते हैं कि पचास हज़ार रुपये है, मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव लाख रुपीज़ है, तो आपका नेट नेट प्रॉफिट आ रहा है वन पॉइंट फाइव लाख रुपीज़। लेकिन आपको पिछले साल का पचास हज़ार का भी लॉस है तो उसे भी आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। तो यहाँ पर अगेन माइनस हो जाएंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव लाख रुपीज़, तो बचे कितने, एक लाख रुपए। तो एक लाख रुपए पर तो यहाँ पर कोई भी टैक्स आपको नहीं लगता है, तो आपको कोई भी एल टी सी जी देने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी। तो इस तरह से आप बड़ी आसानी से जो भी आपके लॉसेस हैं उसे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। एल टी सी जी के केस में आप अपने लॉसेस को अगले आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। यानी फॉर एग्जांपल इस साल आपको लॉस हुआ है, अगले साल भी लॉस होता है तो उनको आप उसके अगले साल कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। तो इस तरह से आप टैक्स के एडजस्टमेंट कर सकते हो और इन कैलकुलेशन के हिसाब से देन फाइनली अपना टैक्स पे कर सकते हो।
एलटीसीजी के बाद अब हम बात करेंगे एसटीसीजी के बारे में, यानी short term capital gain tax के बारे में। अब एसटीसीजी में मान लेते हैं कि जो भी इन्वेस्टमेंट आप एक साल से कम टाइम पीरियड के लिए कर रहे हो डिलीवरी में, वो काउंट की जाएगी एसटीसीजी में। तो शॉर्ट टर्म में मान लेते हैं कि आपको प्रॉफिट होता है पचास हज़ार रुपये का और शॉर्ट टर्म में आपके लॉसेस आते हैं निकल कर दस हज़ार रुपये। तो इस केस में आपका जो नेट प्रॉफिट निकल के आया वो आया है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का। तो इस फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ पर आपको एसटीसीजी जो है वो सीधा फिफ्टीन परसेंट आपको पे करना होता है। एसटीसीजी की इस केस में आपको कोई भी एग्जम्पशन नहीं मिलता है। एलटीसीजी में हमने देखा था कि पहले एक लाख रुपए तक आपको कोई भी टैक्स नहीं लगता है, उसके बाद आपको टैक्स लगता है। यहाँ पर आपकी अमाउंट कितनी भी छोटी हो कितनी भी बड़ी हो, सीधा वहाँ पर फ्लैट फिफ्टीन परसेंट का टैक्स आपको लगेगा। तो यहाँ पर अगर हम कैलकुलेट करते तो आपको टोटल सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का टैक्स पे करना होगा। तो एसटीसीजी का कैलकुलेशन बड़ा सिंपल है। किसी भी फाइनेंशियल ईयर में जो भी शॉर्ट टर्म आपके प्रॉफिट्स लॉसेस हैं उनको आप कैलकुलेट कीजिए, जो भी नेट प्रॉफिट आता है उस पर फ्लैट फिफ्टीन परसेंट टैक्स पे कीजिए। मान लेते हैं कि किसी साल किसी फाइनेंशियल ईयर में आपको एलटीसीजी में मतलब शॉर्ट टर्म में कुछ लॉस हो जाता है जो कि लेट से पचास हज़ार रुपये है, तो इस पचास हज़ार रुपये के शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस को आप एडजस्ट कर सकते हो अगले आठ साल तक, यानी आठ साल तक आप उसे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। अगर अगले साल आपको प्रॉफिट होता है तो उसमें से आप ये माइनस कीजिए, अगले साल लॉस होता है तो उससे अगले साल आप इसे एडजस्ट कीजिए। तो इस तरह से आठ साल तक आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि शॉर्ट टर्म में जो भी आपको लॉस हो रहा है उसे आप अगले आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो और उसे आप अगले आठ साल में आपको जो प्रॉफिट्स होंगे उसमें एडजस्ट कर सकते हो। साथ ही आप long term capital gain tax में भी एडजस्ट कर सकते हो इस लॉस को। हमने देखा कि एलटीसीजी में ऐसा कंडीशन नहीं है। एलटीसीजी में अगर कोई आपको लॉन्ग टर्म में फॉर एग्जांपल लॉस हो जाता है तो उसे आप long term capital gain tax के साथ ही अगले साल एडजस्ट कर सकते हो या फिर उसके अगले साल एडजस्ट कर सकते हो। उसे आप शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के साथ एडजस्ट नहीं कर सकते। लेकिन short term capital gain tax को आप आने वाले सालों के एलटीसीजी और एसटीसीजी दोनों के साथ एडजस्ट कर सकते हो। तो एक बेनिफिट आपको यहाँ पर मिल जाता है। ये जो एलटीसीजी और एसटीसीजी है ये इक्विटी mutual fund पर भी अप्लाई करते हैं, सिर्फ इक्विटी mutual fund पर। और यहाँ पर भी आपको सिमिलर तरह के taxes लगते हैं जो हमने पहले बात की। अब बात करते हैं स्पेकुलेटिव और नॉन स्पेकुलेटिव इनकम की। जो भी आपकी इंट्राडे ट्रेडिंग आप करते हो उस पर जो भी आपको प्रॉफिट मिलता है उसे आप स्पेकुलेटिव इनकम में ऐड कीजिए। स्पेकुलेटिव इनकम में आएगा इंट्राडे, इंट्राडे ट्रेडिंग। और नॉन स्पेकुलेटिव इनकम में क्या आता है, वहां पर आता है futures and options, that is F and O. तो फ्यूचर्स और ऑप्शंस पर जो भी आपको प्रॉफिट मिलता है उसे आपको दिखाना है नॉन स्पेकुलेटिव इनकम के अंडर। इंट्राडे पर आपको जो भी प्रॉफिट होता है उसे आपको दिखाना है स्पेकुलेटिव इनकम के अंडर। तो मान लेते हैं कि किसी पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में आपको इंट्राडे का जो प्रॉफिट रहता है वो होता है एक लाख रुपए का, उस पर्टिकुलर साल में आपके इंट्राडे के जो लॉसेस हैं वो है फॉर एग्जांपल बीस हज़ार रुपये। तो यहाँ पर आपका जो टोटल नेट प्रॉफिट निकल कर आया वो आया निकल कर एटी थाउजेंड रुपीज़ का। तो इस एटी थाउजेंड रुपीज़ पर आपको टैक्स पे करना है। तो इस टैक्स कैसे पे करोगे आप? तो इसे आपको ऐड करना है आपकी इनकम में। तो इस स्पेकुलेटिव इनकम को आपको अपनी बाकी इनकम के साथ ऐड करना है और उस पर फिर आपकी जो भी टैक्स स्लैब रहेगी उसके अनुसार आपको टैक्स पे करना है। अब सवाल आता है कि मान लेते कि इस साल तो आपको प्रॉफिट हो गया एटी थाउजेंड रुपीज़ का, मान लेते कि किसी को अगर यहाँ पर इंट्राडे में किसी पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में लॉस हो जाता है, मान लेते कि पचास हज़ार का किसी को लॉस हो जाता है, तो उसे भी वो एडजस्ट कर सकता है अपने अगले साल के जो भी स्पेकुलेटिव इनकम है उससे। लेकिन स्पेकुलेटिव इनकम को आप आठ साल के लिए नहीं बल्कि सिर्फ चार साल के लिए ही कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, उसकी लिमिट है चार साल। तो इस तरह से स्पेकुलेटिव इनकम आपको सिंपली कुछ करना नहीं है, बस नेट प्रॉफिट निकालना है आपका इंट्राडे ट्रेडिंग का और उसे अपनी जो इनकम टैक्स स्लैब यानी सैलरी जो भी आपकी आती है बाकी इनकम है उसके साथ जोड़ देना है और फिर आप जिस किसी टैक्स स्लैब में आते हो उसके अनुसार आपको टैक्स पे करना है। तो टैक्स स्लैब कौन कौन सी है चलो उसे समझते हैं पहले। अब बात करते हैं इनकम टैक्स स्लैब्स के बारे में। मान लेते हैं कि आपकी इनकम ढाई लाख रुपए तक है तो आपको कोई भी टैक्स यहाँ पर नहीं पे करना होगा। अगर आपकी इनकम ढाई लाख से पाँच लाख रुपए तक है तो आपको पाँच परसेंट का टैक्स लगेगा। लेकिन ये पाँच परसेंट अगर आपकी इनकम पाँच लाख से अंडर है तो इस पर आपको रिबेट मिल जाता है, यानी यहाँ पर आपको कोई टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। पाँच लाख से दस लाख के टैक्स स्लैब में अगर आप आते हो तो ट्वेंटी परसेंट टैक्स आपको पे करना है। मोर देन टेन लाख के टैक्स स्लैब में आप आते हो तो थर्टी परसेंट टैक्स आपको पे करना है। तो इस तरह के टैक्सेस आपको पे करने हैं। मान लीजिए कि आपकी टोटल इनकम इंट्राडे का आपका जो भी स्पेकुलेटिव इनकम है उसे ऐड करने के बाद भी ढाई लाख से कम ही होता है तो आपको कोई टैक्स उस पर पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखें। अगर आप स्टूडेंट हैं, आपका टोटल इनकम ढाई लाख के ऊपर जा नहीं रहा है, उससे कम है, तो आपको फिर स्पेकुलेटिव इनकम यानी इंट्राडे के जो भी प्रॉफिट है उस पर कोई भी टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये केस एल टी सी जी और एस टी सी जी में लागू नहीं होती। वहाँ पर यह मैटर नहीं करता कि आप टैक्स स्लैब में आते हो या फिर नहीं आते हो, जो भी आपका प्रॉफिट है वो आपको उस तरह से पे करना होगा। पिछले आठ सालों में एफ डीज़ के इंटरेस्ट रेट्स काफ़ी कम हुए हैं और 8.5% से लेकर वो 5.4% तक आ गए हैं, जहां इन्फ्लेशन रिसेंटली कुछ महीनों में काफ़ी ज़्यादा बढ़कर 6% के करीब आ गया है। ऐसे में गारंटीड रिटर्न प्लान्स आपकी हेल्प कर सकते हैं, जहां पर आपको 5.5% से लेकर 6% तक के इंटरेस्ट मिलते हैं, जो कि आफ्टर टैक्स कई सारे प्लान से बेहतर रिटर्न्स देते हैं। और यहाँ पर ये इंटरेस्ट रेट्स आप 5 साल से लेकर 45 साल तक लॉक इन कर सकते हो। ये प्लान्स उन लोगों के लिए बेस्ट साबित होते हैं जो कई सारे फ्यूचर एक्सपेंसेस जैसे कि बच्चों का एजुकेशन, मैरिज, इनके लिए कुछ पैसा बचाना चाहते हैं। इस प्लान की खासियत ये है कि यहाँ पर आपको टैक्स बेनिफिट्स मिलते हैं और साथ ही जो भी इन्वेस्टमेंट आप करते हो वो गारंटीड रिटर्न्स के साथ 100% सिक्योर है। इस प्लान के जरिए आप 46,800 रुपीज़ के टैक्सेस भी बचा सकते हो, क्योंकि इनकम टैक्स के सेक्शन 80C के तहत आपको यहाँ पर टैक्स बेनिफिट मिलता है। उसके अलावा गारंटीड रिटर्न प्लान्स के जो रिटर्न्स है वो भी टैक्स फ्री है।
सेक्शन 10, 10 डी के तहत गारंटीड रिटर्न प्लान्स के जो रिटर्न्स हैं वो टैक्स फ्री होते हैं। ये प्लान उन लोगों के लिए बहुत आइडियल है जिनका रिस्क एपेटाइट बहुत कम है और उन लोगों के लिए भी जो 20 से 30% की टैक्स स्लैब में आते हैं। इस प्लान में आपको पहले दिन से लाइफ कवर मिलता है और पॉलिसी टर्म खत्म होने तक ये लाइफ कवर आपके साथ रहता है। यहाँ पर जितना एनुअल प्रीमियम आप पे करते हो उससे 10 गुना ज़्यादा लाइफ कवर आपको मिलता है। साथ ही कई सारे और भी बेनिफिट्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई PolicyBazaar के लिंक पर क्लिक करके आप ये सारे बेनिफिट्स चेक कर सकते हो, साथ ही इस प्लान में इन्वेस्ट भी कर सकते हो। तो नीचे दी गई लिंक पर क्लिक करके ज़रूर ये डिटेल्स चेकआउट कीजिए। स्पेकुलेटिव इनकम के बाद अब बात करते हैं नॉन स्पेकुलेटिव इनकम के, जिसके अंडर आता है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस। तो फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में जो भी आपको प्रॉफिट मिलता है, नेट प्रॉफिट मतलब टोटल प्रॉफिट उस फाइनेंशियल ईयर में फ्यूचर ऑप्शन का minus total losses of future option in that particular year, और उसके बाद जो नेट प्रॉफिट आपको मिल रहा है फ्यूचर ऑप्शन का, उसको भी आपको अपने टैक्स स्लैब के अनुसार टैक्स स्लैब के अनुसार आपको उस पर टैक्स पे करना है। अब सवाल आता है कि यहाँ पर इनकेस आपको लॉस होता है तो आप कितने साल तक उसे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, तो यहाँ पर भी आप उसे 8 इयर्स तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। यानी अगर हम स्पेकुलेटिव इनकम को छोड़े तो बाकी सब जगह आप आपके जो भी लॉसेस हैं उनको 8 साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, फिर चाहे वो एल टी सी जी हो, एस टी सी जी हो या फिर नॉन स्पेकुलेटिव इनकम हो। सो आई होप कि ये आपका जो भी डाउट है ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो ये होने के बाद अब बात करते हैं आगे कि डेट पर, यानी जो बॉन्ड वगैरह होते हैं उन पर कैसे टैक्सेस लगते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं तो बिगिनर सीरीज़ में यहाँ तक हमने लगभग काफ़ी सारी चीज़ें सीखी हैं और इस 15 अगस्त 2021 से हम फंडामेंटल एनालिसिस की सीरीज़ आपके लिए लेकर आ रहे हैं। शायद आप में से कई सारे लोग ऐसे भी होंगे जब वो वीडियो देख रहे हैं तब तक ये सीरीज़ फंडामेंटल एनालिसिस शायद रेडी भी हो चुकी होगी। तो ज़रूर आप इसे चेकआउट कीजिए। 15 अगस्त 2021 से स्टार्ट हो रही है फंडामेंटल एनालिसिस, जिसमें हम फंडामेंटल एनालिसिस को बेसिक से सिखाएंगे, सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, सारी चीज़ें। अगर आप नॉन फाइनेंस बैकग्राउंड से हैं तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको समझ जाएगा सब कुछ। एक बार फंडामेंटल एनालिसिस पूरा हो गया तो उसके बाद हम बढ़ेंगे टेक्निकल एनालिसिस की ओर। तो ऐसे धीरे-धीरे सारी चीज़ें हम कवर करने की कोशिश करेंगे। इक्विटी की बात करने के बाद अब बात करते हैं डेट इन्वेस्टमेंट के बारे में। तो अगर आप बॉन्ड में या फिर डेट mutual fund में इन्वेस्ट कर रहे हो तो वहाँ पर आपको कैसे टैक्सेस लगेंगे इसकी बात करते हैं। तो यहाँ पर भी एस टी सी जी और एल टी सी जी आता है, बट बस फ़र्क यह है कि यहाँ पर एल टी सी जी और एस टी सी जी की डेफिनेशन अलग है। एल टी सी जी की डेफिनेशन डेट इन्वेस्टमेंट के लिए ये है कि अगर आपकी डेट इन्वेस्टमेंट 3 साल से ज़्यादा टाइम पीरियड की है तो उस पर आपको पे करना होगा एल टी सी जी। वही अगर आपकी जो इन्वेस्टमेंट है डेट इन्वेस्टमेंट वो 3 साल से कम टाइम पीरियड के लिए है, लेस देन 3 इयर्स, तो वहाँ पर आपको पे करना होगा एस टी सी जी। तो एस टी सी जी कितना पे करना है आपको अपनी टैक्स स्लैब के अनुसार, जैसे हमने पहले बात की। वही अगर हम एल टी सी जी की बात करते हैं तो एल टी सी जी आपको कितना पे करना है, 20% प्लस कुछ सरचार्ज और विथ इंडेक्सेशन इफेक्ट।
अब ये इंडेक्सेशन इफेक्ट इसलिए लाया गया कि इन्फ्लेशन होता रहता है, तो इस इन्फ्लेशन इफेक्ट को नलीफाई करने के लिए इंडेक्सेशन इफेक्ट की मदद ली जाती है। तो इसके कैसे कैलकुलेशन होते हैं ये भी समझ लीजिए। ये तो सिंपल है, जो भी आपका एस टी सी जी लगेगा बॉन्ड इन्वेस्टमेंट में total profit minus total losses, तो नेट प्रॉफिट आपको मिल जाएगा और उस नेट प्रॉफिट को आपको 3 साल से कम जो भी है उस पर आपको अपनी टैक्स स्लैब के अनुसार टैक्स पे करना है। So it is very simple. अब बात करते हैं एल टी सी जी की कैलकुलेशंस के साथ। तो डेट इन्वेस्टमेंट में एल टी सी जी कैसे कैलकुलेट करते हैं उसकी बात करते हैं। यहाँ पर आप मान लेते कि आपने 1 लाख रुपए इन्वेस्ट किए 2016 में किसी डेट इंस्ट्रूमेंट में, और फिर उसकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू हो गई आपके जो भी इंटरेस्ट आपको मिला उसके साथ 1.5 लाख रुपए 2021 में। अब आपको प्रॉफिट यहाँ पर मिला क्लियरली 50,000 रुपीज़। तो क्या आपको 50,000 रुपीज़ पर 20% टैक्स पे करना है? नहीं, आपको इस पूरे 50,000 के प्रॉफिट पर टैक्स नहीं पे करना है। आपको जो टैक्स पे करना है वो कुछ लिमिटेड अमाउंट पर ही करना है। तो उसके लिए हमें इंडेक्सेशन इफेक्ट को कैलकुलेट करना होगा। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट कैलकुलेट करना पड़ेगा आफ्टर इंडेक्सेशन कॉस्ट, और आफ्टर इंडेक्सेशन कॉस्ट का फॉर्मूला है ओरिजिनल कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट, यानी ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट आपकी क्या थी, जो कि इस केस में 1 लाख रुपए थी, multiplied by C I I, that is cost inflation index of the year of sale divided by C I I of the year of purchase. अब सवाल आता है कि ये कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स क्या होता है। तो एक इंडेक्स है जहां पर आपको पर्टिकुलर नंबर मिलता है, आपको ये कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, यहाँ पर आपको करंट ईयर का और पिछले जितने भी फाइनेंशियल ईयर हैं उनका सी आई आई मिल जाएगा, और उस सी आई आई की मदद से आप बड़ी आसानी से कैलकुलेशन करके आफ्टर इंडेक्सेशन कॉस्ट निकाल सकते हो, और उसके बाद जो भी पर्टिकुलर अमाउंट निकल कर आएगी उस पर आपको टैक्स पे करना है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं कि पिछले 4-5 सालों का सी आई आई किस तरह से रहा है। तो ये सी आई आई इफेक्ट आपको हेल्प करता है जो इन्फ्लेशन है उसे नलीफाई करने के लिए, ताकि आपको पूरी अमाउंट पर टैक्स ना पे करना पड़े। आप देख सकते हो कि फाइनेंशियल ईयर 2016, 17, 18, 19, 20, 21 इनमें सी आई आई किस तरह से रहा है। फाइनेंशियल ईयर 2016 में वो था 254 और फाइनेंशियल ईयर 2020-21 तक वो आ गया है 301 तक। तो बस कैलकुलेशन में हमें सिंपली इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करना है। तो आफ्टर इंडेक्सेशन कॉस्ट निकालने के लिए आगे बढ़ते हैं। ओरिजिनल कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट आपकी है 1 लाख रुपए, तो लिख लीजिए आप यहाँ पर 1 लाख रुपए multiplied by C I I of the year of sale. Year of sale आपका क्या है 2021, कितना है तब C I I 301 divided by C I I of the year of purchase. Year of purchase financial year 2016 कितना है सी आई आई 254। तो यहाँ पर जो टोटल अमाउंट निकल कर आती है वो है 1,18,503 रुपीज़। इसमें आपका जो प्रॉफिट निकल के आता है वो है आपकी इन्वेस्टमेंट 1 लाख रुपए थी, बाद में जो अमाउंट निकल कर आई है वो है 1,18,503। तो इसमें से आपकी जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट आप माइनस करोगे तो आपको जो प्रॉफिट निकल कर आएगा नेट वो आएगा eighteen thousand five zero three rupees का। तो इस अमाउंट पर यानी eighteen thousand five zero three rupees पर आपको ट्वेंटी परसेंट का टैक्स पे करना है। इस पर ट्वेंटी परसेंट टैक्स मतलब आएगा लगभग thirty six hundred, thirty seven hundred rupees के करीब। तो यहाँ पर इंडेक्सेशन इफेक्ट की वजह से आपको काफ़ी बेनिफिट मिलता है। अगर आप सीधे पचास हज़ार पे, फॉर एग्जाम्पल सीधे पचास हज़ार पे ट्वेंटी परसेंट टैक्स पे करते तो वो करीब करीब निकल कर आता दस हज़ार रुपये। यहाँ पर दस हज़ार रुपये से वो मतलब close to thirty six hundred, thirty seven hundred आ गया है। तो यहाँ पर काफ़ी सारा टैक्स आपका यहाँ पर इंडेक्सेशन कॉस्ट इफेक्ट की वजह से बच गया है। तो इस तरह से जो भी इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स है, डेट इंस्ट्रूमेंट्स है, उन पर आपको इस इस पर्टिकुलर तरीके से टैक्सेस पे करने हैं। आशा करता हूँ कि सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। मैंने यहाँ पर पूरी कोशिश की कि आसान से आसान भाषा में आपको सारी चीज़ें समझाई जाए। टैक्सेशन में कुछ चीज़ें हालांकि है ही थोड़ी, मतलब एक कैलकुलेशन, इसको आप अवॉइड नहीं कर सकते, बट बड़ा सिंपल कैलकुलेशन है और भी कुछ ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें इसमें नहीं है। तो सारे टूल्स चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की गई हैं, आप चेकआउट कीजिए। और आज हम यही रुकते हैं और अभी वेट करते हैं फंडामेंटल एनालिसिस सीरीज़ का, जिसे हम स्टार्ट कर रहे हैं फिफ्टींथ अगस्त को। सो आई होप आपको भी काफ़ी मज़ा आएगा उस सीरीज़ में, काफ़ी you know energy से भरी और काफ़ी इंटरेस्टिंग वो सीरीज़ होने वाली है, तो उसे आप बिल्कुल भी मिस ना कीजिए। और इस सीरीज़ के बाकी पार्ट्स हैं उन्हें भी चेकआउट कीजिए ताकि आपके सारे बेसिक्स क्लियर हो और उसके बाद आप फंडामेंटल एनालिसिस के लिए रेडी भी हो। इस video को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए जिन्हें टैक्सेशन के बारे में नहीं पता। stock market taxation की जब भी बात आती है तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कितना टैक्स पे करना है, कैसे करना है, कैसे कैलकुलेट करना है, और कई सारी मिस्टेक भी करते हैं वो। तो ये सारी मिस्टेक्स और सारी चीज़ें इस एक ही video में कवर की गई हैं। बस इसे शेयर करके आप उनको अवेयर बनाइए कि कैसे आप टैक्सेशन, कितना टैक्स आपको पे करना है, कैसे वो कैलकुलेट करना है, इन चीज़ों के बारे में। और इस पूरी सीरीज़ को भी आप ज़रूर शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। तो आज हम यहीं पर रुकते हैं। ज़रूर हमारे सारे सोशल मीडिया चैनल पर जाइए, चेकआउट कीजिए, वहाँ पर फॉलो कीजिए और वहाँ पर भी काफ़ी इंटरेस्टिंग कंटेंट हम डालते रहते हैं। तो थैंक यू.
रिकॉर्ड नहीं हो रहा, रिकॉर्ड नहीं हो रहा।
अब रिकॉर्ड।
नहीं अभी यार मेरे को रुको, मैं कॉफ़ी पी के आता हूँ। कुत्ते तुमने देखा होगा जनरली गाड़ियों के पीछे लगते हैं, तो क्यों लगते हैं पता है क्या? तो अभी ये दूसरे एरिया में जा, तो यहाँ पर मान लीजिए कि कोई पर्सन है जिसका नाम, क्या नाम रखे यार कोई।